Hello students, this is VIDEO NO. 23 of Geometrical Optics. और इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे कि प्रिज्म के अंदर कब T I R होगा और कब नहीं होगा, मतलब उनके उसके ऊपर क्या कंडीशंस हैं कि जिससे हमें पता चलेगा कि T I R होगा या नहीं होगा। ये रिलेशन फाइंड करने के लिए, कंडीशन फॉर T I R के लिए हमने क्या रखा है कि एक प्रिज्म अगर मुझे गिवन है तो क्या मुझे उसका C पहले से मालूम है? यस, पहले से मालूम है। उसका A मुझे पहले से मालूम है। अब मैं चाहता हूं, पहले तीन तीन स्टेप्स हैं हमारे इस, अ, कंडीशन में। पहला स्टेप ये है कि 100% T I R होगा ही होगा, जो मर्जी एंगल ऑफ इंसिडेंस रख लो, आपका T I R होगा ही होगा। ऐसी कंडीशन बताओ, ऐसा प्रिज्म बताओ जिसके अंदर T I R आप रोक ही नहीं सकते। उसके लिए देखो मैंने कंडीशन लिखी है। एक प्रिज्म जो आपको गिवन है उसका एंगल ऑफ इंसिडेंस मुझे मालूम है, सॉरी उसका एंगल ऑफ प्रिज्म मुझे मालूम है, एंगल ऑफ इंसिडेंस नहीं मालूम, बिल्कुल भी नहीं मालूम, एंगल ऑफ प्रिज्म मालूम है और मुझे क्रिटिकल एंगल मालूम है। और आपको बड़े अच्छे से मालूम है कि जो T I R है वो कब हो सकता है, इस, इस स्टेज पे कभी नहीं हो सकता। T I R होगा तो इधर होगा, क्यों? क्योंकि डेंसर से रेयरर में होता है। तो इसलिए हमें ज़्यादा कंसर्न किसका है, ऑब्वियसली कंसर्न किसका है, are to का, कि मतलब किसी भी एंगल ऑफ इंसिडेंस पे जो are to की मिनिमम वैल्यू आती है, are to की मिनिमम वैल्यू भी जो हो वो भी C से बड़ी हो, तब 100% T I R होगा। मतलब जो मर्जी रे इधर गिर जाए, इधर T I R होगा ही होगा। अब बात यह आती है कि are to की मिनिमम वैल्यू होती कब है। आओ देखें जरा are to कैसे निकालते थे हम। Are to हम निकालते थे, are two equal to होता है A minus C, sorry A minus R one, A minus R one, A तो फिक्स्ड है किसी भी प्रिज्म का, तो ए माइनस आर वन है, तो इसका मतलब ये हुआ कि are to की मिनिमम वैल्यू तब होगी जब आर वन मैक्सिमम होगा, ठीक है। तो इसलिए हमने क्या लिखा, hence R two is minimum when R one is maximum, ठीक है। आपने क्या लिखा कि hence R two is minimum when R one is maximum, क्योंकि वो तो ए माइनस आर है, तो ए अगर फिक्स है तो इसका मतलब जितना ज्यादा माइनस होगा उसमें से are to उतना छोटा होगा। तो are to की मिनिमम वैल्यू का मतलब क्या है कि आर वन की मैक्सिमम वैल्यू, और आर वन की मैक्सिमम वैल्यू का मतलब क्या है, आर वन की मैक्सिमम वैल्यू का मतलब क्या है, आओ लिखें। देखो आर वन मैक्सिमम कब होगा, आर वन मैक्सिमम इंप्लाइज या मींस आई मैक्सिमम। जब इंसिडेंस एंगल मैक्सिमम होता है तभी आर वन मैक्सिमम होगा, वो तो डायरेक्टली रिलेटेड है उसके साथ, स्नेल्स लॉ के साथ। तो इसलिए जब आई मैक्सिमम होता है, I maximum, I the maximum value of I can be the maximum value of I can be, आप बताओ, 90 डिग्री। 90 डिग्री से ज्यादा थोड़ा हो सकता है कभी भी आई, तो इसलिए maximum value of I can be 90 degree. तो जब 90 degree I max equal to 90 degree हो गया, व्हेन, अब देखो, अब हमने पता चल गया कि मैं अब उल्टा चलेंगे। अब I max हमें पता है कि 90 डिग्री हो सकता है, मतलब कि अभी क्या पता चला हमें इस स्टेज तक, मींस कि जब आई, जब आई की वैल्यू 90 डिग्री होगी उस समय are to जो है वो मिनिमम होगा, और उस समय भी अगर T I R हो गया तो इसका मतलब हमेशा होगा। ये मतलब है इस बात का। इस बात को समझ लेना और अपनी लैंग्वेज में लिख के रखो कि हमने यहाँ तक क्या प्रूव किया अभी तक कि आई की मैक्सिमम वैल्यू 90 डिग्री है, और जब आई 90 डिग्री होता है उस समय are to की वैल्यू मिनिमम होती है, उससे कम कभी नहीं हो सकती। आई, आई 90 डिग्री से, आई 90 डिग्री जब होगा are to minimum होगा, और अगर उस समय भी T I R हो गया तो मतलब T I R हमेशा होगा। ठीक है, तो ये मतलब है। तो इसका मतलब the maximum value of I can be 90 degree. We know that, we know that when I is equal to 90 degree, ये हमने प्रूव किया है पहले भी, R one is equal to C. R one उस समय किसके बराबर होता है? क्रिटिकल एंगल के। आर वन किसके बराबर होता है? क्रिटिकल एंगल के। And hence, and hence R two is equal to A minus C. R two उस समय किसके बराबर होगा? ए माइनस सी के। तो इसलिए, इसलिए are to minimum value क्या आ गई? Are to की मिनिमम वैल्यू क्या आ गई? A minus C. R two की, hence R two minimum is equal to A minus C, क्योंकि ये, ये आर वन मैक्सिमम हो गया। आर वन मैक्सिमम की वैल्यू क्या हो गई? क्या? सी। आई, I max कितना हो गया? 90 डिग्री। उसकी वजह से आई, आ, आर वन मैक्स क्या हुआ? सी। Are to, अगर आर वन मैक्स सी हुआ तो are to minimum कितना हुआ? ए माइनस सी। जब ए माइनस सी हो गया तो अब आप लिखोगे are to, अभी आपने लिखा था पीछे क्या कि are to किसके बराबर होना चाहिए? Are two, uh, R two should be greater than, R two minimum should be greater than C. तो इसका मतलब क्या हुआ? तो, um, R two minimum should be greater than C, तो A minus C should be greater than C. देखो R two minimum is equal to A minus C, ये हमने अभी प्रूव कर लिया कि भाई are to minimum की जो मिनिमम वैल्यू हो सकती है ना, वो कब हो सकती है? जब आई 90 डिग्री होगा, और आई जब 90 डिग्री होगा तो are to की मिनिमम वैल्यू क्या होगी? A minus C.
अभी हमने लिखा था for T I R R two minimum should be greater than C. इसका मतलब हुआ A minus C should be greater than C, A should be greater than two C. ये याद रख लो, बड़ी सिंपल सी बात है। इसकी एक छोटी सी एग्जांपल आपको बता देता हूं। मान लो एक प्रिज्म है जिसका, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है रूट टू, उसका सी किसके बराबर होगा 45 degree, sine inverse one upon root two, उसका सी कितना होगा 45 डिग्री, उसका सी अगर 45 डिग्री होगा और ऐसा प्रिज्म में ले, अगर उस प्रिज्म का एंगल ऑफ प्रिज्म, उस प्रिज्म का एंगल ऑफ प्रिज्म यानी कि एंगल ए ग्रेटर देन अगर 90 डिग्री होगा तो उस प्रिज्म में टी I R आप रोक ही नहीं सकते। उस प्रिज्म में टी I R होगा ही होगा। और टी I R होने का मतलब ये होगा, टी I R होने का मतलब ये होगा कि आपका जो वो प्रिज्म होगा A greater than two C आपने कंडीशन निकाली फॉर 100% टी I R के लिए। Let's take an example, एक एग्जाम्पल लेते हैं हम। क्या, if a prism is has a refractive, if a prism of refractive index root two, अगर उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना हो रूट टू, यानी कि उसका क्रिटिकल एंगल कितना हो गया, यानी कि उसका क्रिटिकल एंगल कितना हो गया 45 डिग्री। कैसे निकाला मैंने अभी बताया भी आपको, ठीक है। Has a angle of prism, if it has a angle of prism कितना greater than 90 degree, 95 degree, 92 degree, 91 degree, अगर ऐसा उसका एंगल ऑफ प्रिज्म होगा, उस प्रिज्म के अंदर, उस प्रिज्म के अंदर क्या होगा, देखो मैं आपको बताता हूं। उस प्रिज्म के अंदर एक छोटा सा प्रिज्म मैं यहां दिखा रहा हूं, यहां से रे जाएंगी, यहां जाएंगी, बाहर कभी नहीं आएंगी। जो मर्जी एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा टी I R ही हो जाएगा, hundred percent T I R, hundred percent T I R होगा ऐसे प्रिज्म में जो मैंने आपको अभी एग्जांपल दी। This is just an example, ठीक है। वो डिपेंड सारा करता है ए पे और सी पे। सिंपल कंडीशन है A greater than two C. अब हम उस कंडीशन की बात कर रहे हैं जब टी I R हो ही नहीं सकता। एक ऐसा प्रिज्म बताओ जिसके अंदर टी I R हो ही नहीं सकता, आप जो मर्जी एंगल ऑफ इंसिडेंस फेंको टी I R हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो ऐसा लगता है कई बार कि आपने पहले अप्रूव तो कर लिया कि 100% टी I R तब होगा जब A greater than two C होगा, जब A less than two C होगा तो टी I R नहीं होगा। ऐसा नहीं है, पूरी कंडीशन सीखो, अपने आप पता चल जाएगा, ठीक है। हमने तीन कंडीशंस निकालनी है, मैं बताता हूं आपको। तीन तरह की कंडीशंस हैं एक्चुअली। एक ऐसे प्रिज्म्स जो अभी मैंने पीछे आपको एक एग्जांपल दी जिसके अंदर 100% टी I R होगा। अब एक ऐसे प्रिज्म जिसके अंदर, जिसके अंदर टी I R हो ही नहीं सकता, और ऐसे भी कुछ प्रिज्म होंगे जिनके अंदर कुछ एंगल्स के लिए टी I R होगा और कुछ एंगल्स के लिए टी I R नहीं होगा, ठीक है। अब देखो जरा, जिसमें कोई कभी टी I R नहीं हो सकता उसके लिए क्या होना चाहिए, आपको मालूम है, आपको मालूम है क्या होना चाहिए। देखो या अब आपको आना चाहिए, खुद ही निकालना आना चाहिए। क्या होना चाहिए कि are to max, सारी कहानी are to max की है।
ठीक है, आर टू मैक्स उधर मिनिमम था कि इधर मैक्सिमम से maximum value R two max की जो है वो सी से कम होनी चाहिए। आर टू मैक्स मतलब अभी मालूम है, we know that R two has maximum value when R one is minimum, R one जब मिनिमम होगा, and R one has minimum value when I is minimum. Condition when there is no TIR. देखो ये हमने पहले लिख रहा था, मैं खराब हो गया वो। R two maximum less than C, R two has a maximum value when R one is minimum and R one has a minimum value when I is minimum. ठीक है, I is minimum. तो अब आप बड़ा सिंपल मालूम है आपको एक बात, क्या कि आई मिनिमम इक्वल टू क्या हो सकता है, आई मैक्सिमम क्या हो सकता है 90, आई मिनिमम क्या हो सकता है 0। सिंपल बात, ठीक है। तो आई मिनिमम 0 है। अब आई मिनिमम जब 0 होगा तो आर मिनिमम, आर मिनिमम कितना होगा, 0। जब आई 0 है तो आर भी 0, आर वन जीरो होगा, आर वन स्नेल्स लॉ लगा के देखो 0 आएगा, साइन ही 0 हो जाएँगे, ठीक है। तो 0, तो साइन, साइन 0 0 होता है, तो इसलिए आर वन की मिनिमम, आर, आर वन की मिनिमम वैल्यू क्या हुई, 0। तो आर वन की मिनिमम वैल्यू 0 होने का मतलब है are to ए के बराबर, ठीक है, are to ए के बराबर लिख लो वो भी। This shows when I is 0 degree, I is 0 degree, R1 is also 0 degree and R, R2 is equal to A minus R1 is equal to A. So R2 has minimum value, sorry, R2 has maximum value when I is 0 degree and which is A, which is equal to A. यहां हमने एक चीज निकाल ली जो हम इतनी देर से कर रहे थे कि आर टू मैक्स जो है that is equal to A ही हो सकता है, और वो कब हो सकता है, जब आई की वैल्यू 0 होगी, हमने ये प्रूव किया, ठीक है। तो R two max is equal to क्या लिख दिया हमने, ए। फिर हमने अभी लिखा था for For zero percent T I R R two max should be greater than, sorry, should be less than C, A should be less than C, condition बन गई, A should be less than C। मतलब सिंपल अभी जो हमने पीछे एग्जांपल ली थी 45 डिग्री वाले एंगल की, वहाँ पे, वहाँ पे अगर एंगल ए उसी प्रिज्म का, उसी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाले प्रिज्म का जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रूट टू हो, उसमें अगर angle of prism less than 45 degree हो तो उसमें T I R हो ही नहीं सकता, जो मर्जी एंगल ऑफ इंसिडेंस ले आओ। अभी तो हमने प्रूव किया जीरो डिग्री भी ले आओ तब भी नहीं होगा, पीछे वाले में कहा 90 डिग्री भी ले आओ तब भी T I R होगा। तो इसका जब 90 डिग्री पे भी T I R हो रहा है तो फिर उससे छोटे पे तो T I R होगा ही होगा। इधर बोल रहा हूं कि भाई जब जीरो डिग्री पे नहीं हो रहा तो फिर किस पे होगा। तो ये बातें समझनी है आपने। दो कंडीशंस हो गई, तीसरी कंडीशन इससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, ठीक है, उसको भी देखते हैं। अब इतनी बात हम लोगों को समझ आ गई कि भाई अगर आपका ए जो है वो ग्रेटर देन टू सी हो तो hundred percent T I R, A less than two C हो, टू सी नहीं सी हो तो T I R हो ही नहीं सकता। लेकिन इसके बीच के कुछ एंगल्स बच गए, कौन से, जैसे अभी वो एग्जांपल ले रहे हैं हम 45 वाली जिसमें C equal to 45 degree है, उसके अंदर अगर ए की वैल्यू 90 डिग्री वाले प्रिज्म हो तो, तो hundred percent T I R, 45 degree हो तो T I R हो ही नहीं सकता 45 से नीचे। तो 45 और 90 के बीच की क्या कहानी है ये समझना है। 95 डिग्री, सॉरी 45 डिग्री और 90 डिग्री के बीच अगर एंगल हो, 55 डिग्री हो, 60 डिग्री हो, 70 डिग्री हो तो क्या होगा? बड़ी कॉमन सेंस है, मैं बताता हूं क्या होगा। कुछ एंगल्स पे, कुछ एंगल ऑफ, किसके एंगल्स पे, एंगल ऑफ इंसिडेंसेस पे, कुछ एंगल ऑफ इंसिडेंसेस पे T I R होगा, कुछ पे T I R नहीं होगा। उसमें हम सबसे पहले चेक करेंगे जीरो डिग्री को। जब आपका पहली कंडीशन हमने क्या डाल दी, now what happens when, now what happens, what happens if A lies between C and 2C, ऐसे C less than A less than 2C, ऐसा कंडीशन हो तो क्या होगा, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। अब हमारा ऐसा प्रिज्म है जिसका एंगल जो A है वो C और 2C के बीच में लाई कर रहा है। In such a prism, In such a prism with A equal to zero degree, अगर ए जीरो डिग्री ले लूं, अरे ए नहीं I, when I equal to zero degree, ऐसे प्रिज्म के अंदर तो क्या होगा? ऐसा प्रिज्म है जिसके अंदर पहले से ले रहा हूं कि ए जो ए है वो सी और टू सी के बीच में लाई कर रहा है, और अब आपने जीरो डिग्री इंसिडेंस रे ले ली, ठीक है, तो R one equal to zero, R two equal to A, R two किसके बराबर आ गया? ए के। अब are to ए के बराबर आने का मतलब हुआ means R two is greater than C, है ना, क्योंकि ए तो ग्रेटर देन सी है, क्योंकि हमारा जो हम प्रिज्म ले रहे हैं वो है ही क्या, वो सी और टू सी के बीच में लाई कर रहा है। तो जब आपने बोला कि अगर आपने एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो डिग्री लिया तो आर वन जीरो होगा, R two equal to A होगा, are to जब ए होगा तो are to जो है वो क्या आया, ग्रेटर देन सी आया, लेस देन टू सी आया, वो तो चलो बात की अलग बात है ना, लेकिन are to तो ग्रेटर देन सी आया, तो R two greater than C का मतलब क्या होगा, T I R will happen, means T I R will happen, मतलब जीरो डिग्री ऐसे प्रिज्म में जिसका एंगल ए जो है सी और टू सी के बीच में लाई करता है, जीरो डिग्री पे तो टी I R होगा। ये पता चल गया भाई। जीरो से अगर कहानी शुरू करें तो जीरो से, अब जीरो की बात है कि जीरो के बाद के एंगल्स वन टू थ्री फोर कब तक टी I R होना है और कब टी I R छूटना है, ये पक्का है कि अब टी I R छूटना छूटना है। यहां ये ऐसा प्रिज्म है जिसके अंदर कभी टी I R होना है और कभी टी I R नहीं होना है। कभी मतलब टाइम नहीं, कभी है यहां पे क्या, कभी है यहां पे एंगल ऑफ इंसिडेंसेस, कुछ एंगल ऑफ इंसिडेंसेस के लिए टी I R होगा। अब वो बाउंड्री हम पता लगाना चाहते हैं, बताओ यार वो कौन सी बाउंड्री है जहां पे अब हमें पता चल जाए कि टी I R नहीं होगा, उसके आगे टी I R नहीं होगा। तो उसके लिए क्या करना है आप देखो, now we want to find angle, want to find angle of incidence, उसका नाम रख देते हैं आई नॉट, आई नॉट, ठीक है। We if now we want to find the angle of incidence I naught such that TIR just stops, just stops in, just stops in a prism. कौन सा प्रिज्म है ये नहीं भूलना ना, in a prism with, with angle A Lying between, lying between C and two C. एक ऐसे प्रिज्म के अंदर अब हम एक ऐसा एंगल पता, जीरो डिग्री पे तो पता चल गया T I R हो रहा है, अब जीरो से आगे बढ़ेंगे तो कुछ देर T I R होता रहेगा, लेकिन एक एंगल आएगा जब T I R बंद हो जाएगा, वो मुझे पता लगाना है कि वो एंगल जस्ट जहां स्टॉप होगा वो क्या होगा। उसके लिए क्या होना चाहिए, for that, for that R two should be equal to C. मतलब अब मेरी, वो जस्ट स्टॉप्स की जब बात आती है ना, फिर इक्वल टू सी ले लेते हैं डायरेक्ट। क्या कि सी के जब बराबर होगा तो बस वो एंगल है जहां पे बस वो बाउंड्री आ जाएगी, जब मुझे पता चल जाएगा बस उसके थोड़ा ऊपर गया तो अब T I R बंद। तो T I R जब सी के बराबर होगा तब ये ऐसा होगा। तो T I R equal to C का मतलब क्या हुआ, T I R equal to C का मतलब हुआ A minus R one equal to C. R two equal to C means, means A minus R one equal to C, R one equal to A minus C. ठीक है, आर वन की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, ए माइनस सी के, बस हो गया। लेकिन हम तो एंगल ऑफ इंसिडेंस पता लगाना चाहते हैं ना, इसलिए स्नेल्स लॉ लगाना पड़ेगा। अब one into sine I naught equal to N into sine A minus C. Question खत्म हो गया। I naught sine I naught equal to, वो तो निकाल लिया ना हमने, वन इंटू क्या लिखना है, ठीक है। तो यहां से आई नॉट की वैल्यू क्या आ गई, sine inverse, sine inverse N, sine inverse N sine A minus C. मतलब आपको ए माइनस सी की वैल्यू निकालनी है, उसका साइन लेना है, फिर उसको एन से मल्टीप्लाई करना है और उसका फिर साइन इनवर्स लेना है, तो आपको वो एन आई नॉट की वैल्यू मिल जाएगी। जिस पे क्या होगा, जिस पे ए और सी गिवन होते हैं ना, घबराने वाली बात ही नहीं है। ए और एन गिवन होगा हर प्रिज्म का आपको, जब ए और एन गिवन है सी भी पता चल गया, sine inverse one upon N C होता है। तो ये सब जब वैल्यूज पता चल गई तो सिर्फ कैलकुलेशन ही बची ना। तो यहां से आई नॉट की ऐसी वैल्यू मिल जाएगी जब T I R नहीं होगा। मतलब होगा क्या, अब, अब क्या प्रूव किया हमने, यहां से हमने क्या प्रूव किया, ये तो आई नॉट की वैल्यू प्रूव कर दी। इसके आगे जो हमने अब प्रूव किया ना वो ये था कि जीरो से लेके आई नॉट तक, ऐसे लिख लेंगे हम, जीरो से लेके आई नॉट तक T I R होगा, there will be T I R. ऐसे प्रिज्म में, किस प्रिज्म की बात हो रही है, और आई नॉट से लेके नाइंटी डिग्री तक नो T I R.
ठीक है, there will be no T I R. ठीक है, इन अ प्रिज्म, किसकी बात है ये, इन अ प्रिज्म, ये नहीं भूलना, हर प्रिज्म की बात नहीं है ये। In a prism with A lying between, बार बार बोल रहा हूं आपको, lying between C and two C. ठीक है, ये हमने कहानी की। और फिर आप आई नॉट की वैल्यू, अ, याद भी रख सकते हो, यहाँ लिख देते हैं साइड पे कि आई नॉट कितना निकाला आपने। I naught equal to, here I naught equal to, here I naught equal to sine inverse N sine, N sine A minus C, ये आ गया आपका, ये आ गया, वो पीछे भी लिखा है हमने। ठीक है, तो ये आपको समझ आना चाहिए जो मैंने अभी बताया आपको। ये सारी कहानी थी कि T I R कब होगा और कब नहीं होगा। एक अच्छी चीज़ थी, इंपॉर्टेंट चीज़ थी, सीखने लायक था कि जिसको आपने देखा कि कब T I R होगा, कब टी वे प्रिज्म के अंदर क्या-क्या हो सकता है, वो सब हमने डिस्कस किया। लास्ट वीडियो में हमने graph of the, uh, angle of deviation को डिस्कस किया था और यहाँ पे हमने ये डिस्कस किया। Thank you very much.